देश में आज से कोरोना वायरस टीकाकरण के तीसरे चरण की शुरुआत हो गई है। तीसरे चरण में 45 साल और इससे ज्यादा उम्र के सभी लोग कोरोना वैक्सीन लगवा सकेंगे। अब तक हेल्थ फ्रंटलाइन वर्कर्स, 45 साल के ऊपर गंभीर बीमारी वाले और 60 साल से ज्यादा उम्र के बुजुर्ग ही टीका लगवा पा रहे थे। सरकार का मानना है कि 1 अप्रैल के बाद भारत दुनिया में रोज सबसे ज्यादा टीके लगाने वाला देश होगा। अभी टीकों का रोजाना औसत 21 लाख है, जो अब 50 लाख पार हो सकता है। स्वास्थ्य मंत्रालय ने बताया कि पचास हजार वैक्सीनेशन सेंटर हैं। हर सेंटर पर एक दिन में 100 से 200 लोगों को टीका लगाने की व्यवस्था है। टीकाकरण तेज करने के लिए राज्यों से कहा गया है कि अभियान में और अधिक निजी अस्पतालों को शामिल किया जाए। दिल्ली, हरियाणा, चंडीगढ़ जैसे राज्यों में 40 प्रतिशत से ज़्यादा टीके निजी अस्पतालों में लग रहे हैं।
खबरों में बने रहने के लिए ग्रामीण भारत टीवी को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें।